Hello student, welcome to back my YouTube channel dk life study में आपका स्वागत है। तो चलिए, जैसा कि देख सकते हैं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा जो इंटर मासिक परीक्षा का जो देख सकते हैं फ्रेंड, मासिक परीक्षा का जो क्वेश्चन है वह देख सकते हैं, फाइनली उसका answer key लेकर आए हैं। देख सकते हैं आज हम लोग समाजशास्त्र का यहाँ पे 12th क्लास का जो समाजशास्त्र का यहाँ पे क्वेश्चन है उसका हम लोग answer key लेकर आए हैं। अगर आपका एग्जाम हो गया है फ्रेंड तो 100% देख सकते हैं आप लोग मिला लीजिए, बिल्कुल 30 में 30 यहाँ पे सही करेक्ट आंसर देने वाले हैं। अगर आपका एग्जाम नहीं हुआ है फ्रेंड तो देख लीजिए 100% यही क्वेश्चन आने वाला है। तो चलिए वीडियो को लास्ट तक बने रहें, चैनल पे नया है फ्रेंड तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो चलिए sociology का आज हम लोग यहाँ पे answer key लेकर आए हैं। तो चलिए देख सकते हैं पहला नंबर जो क्वेश्चन है, पहला नंबर क्या कह रहा है, पहला नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि समाजशास्त्र का जनक किस किन्हें कहा जाता है। तो देख सकते हैं समाजशास्त्र का जन्म हो जाएगा option number A Auguste Comte को। किसको? अगस्त काम्ट को समाजशास्त्र का जनक कहा जाता है। उसके बाद देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है कि घरेलू हिंसा का क्या तात्पर्य है। तो देख सकते हैं घरेलू हिंसा का जो तात्पर्य होगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी पारिवारिक हिंसा। क्या हो जाएगा? पारिवारिक हिंसा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा दो के। चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सामाजिक समस्या नहीं है। तो सामाजिक समस्या नहीं है, देख सकते हैं आधुनिकीकरण, आधुनिकीकरण हो जाएगा यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि हिंदू विवाह के किस स्वरूप में एक जोड़े बैल एवं गाय की मांग की जाती है। तो हिंदू विवाह में एक जोड़े और बैल गाय की मांग की जाती है ब्राह्मण विवाह। किस विवाह में? ब्राह्मण विवाह, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा चार के। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि बिहार में किस वर्ष ग्राम पंचायत की शुरुआत हुआ था। देख सकते हैं ग्राम पंचायत की शुरुआत हुआ था बिहार में, कब हुआ था? तो यह हुआ था देख सकते हैं 1946 में। कब? 1946 में। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि किसने कहा जाति एक बंद वर्ग है। किसने कहा जाति एक बंद वर्ग है? तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी घुरिये ने। किसने? घुरिये ने कहा था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि निम्न में से किस वर्ष काम के बदले अनाज योजना शुरू की गई। तो तो काम के बदले अनाज योजना जो शुरू किया गया था वह उन्नीस सौ देख सकते हैं छिहत्तर से शुरू किया गया था। कब? 1976 से। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय समाज कितने आश्रमों में विभाजित है? तो भारतीय समाज है जो देख सकते हैं यहाँ पे हो जाएगा, देख सकते हैं भारतीय समाज है जो तीन आश्रमों में विभाजित है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि दलित वर्ग दलित वर्ग कल्याण लिंग की स्थापना किसने की थी? तो दलित वर्ग कल्याण लिंग की स्थापना बी आर अंबेडकर ने किया था। किसने? B R Ambedkar. Option number D हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि बिहार में कौन सी संस्था ग्रामीण विवादों का निपटारा करती है? तो कौन सी संस्था ग्रामीण विवादों का निपटारा करती है? पंचायत कचहरी। क्या? पंचायत कचहरी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, जाति का प्रजातीय सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? जाति का प्रजातीय सिद्धांत का प्रतिपादित किया था, देख सकते हैं हो होकर्ट्स ने। किसने? होकर्ट्स ने किया था, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। देख सकते हैं किसने किया था? होकर्ट्स ने, यानी ग्यारह का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि किस समाज में पैचास विवाह का प्रचलन था? किस समाज में किस समाज में पैचास विवाह का प्रचलन था? तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आदिवासी समाज में। किसमें? आदिवासी समाज में। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, समाजशास्त्र का जन्म किस देश में हुआ था? तो समाजशास्त्र का जन्म फ्रांस में हुआ था। कहाँ? फ्रांस में हुआ था। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि समाज का निर्माण निम्न में से किससे होता है? तो समाज का निर्माण होता है जो देख सकते हैं व्यक्ति, संस्था और सामाजिक संबंध, इनमें से सभी से होता है। किससे? इनमें से सभी से होता है, यानी चौदह का ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि धर्म में तो देख सकते हैं टोटमवाद का सिद्धांत किसने दिया? तो धर्म में टोटमवाद का जो सिद्धांत था वह दुखीम ने दिया था। किसने? दुखीम ने, यानी देख सकते हैं पंद्रह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, भारतीय समाज में उपनिवेशवाद शासन के क्या कारण थे? तो भारतीय समाज में उपनिवेशवाद शासन का जो कारण था वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्षेत्रीय तनाव। क्या हो जाएगा? क्षेत्रीय तनाव हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में कौन एक वर्ग देख सकते हैं वर्ण है। निम्न में कौन एक वर्ग वर्ग है? तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ब्राह्मण। ब्राह्मण है जो यह एक वर्ण है। चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन है कि भारत की राष्ट्रीय भाषा कौन है? तो भारत की जो राष्ट्रीय भाषा है वह हिंदी है। क्या हो जाएगा? हिंदी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि बाल अधिकार संरक्षण हेतु किन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? बाल अधिकार संरक्षण के लिए किन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो option number C Mother Teresa को। किसको? मदर तेरेसा को। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि मर्डाक के अनुसार विवाह का क्या उद्देश्य है? मर्डाक के अनुसार विवाह का जो उद्देश्य है यौन इच्छा की पूर्ति, यौन इच्छा की पूर्ति, यौन इच्छा की पूर्ति होती है। देख सकते हैं पश्चिमीकरण का अवधारणा किसने विकसित की? पश्चिमीकरण का अवधारणा किसने विकसित की? तो यह किया था, देख सकते हैं पश्चिमीकरण का अवधारणा किसने विकसित की? एस सी दुबे। कौन हो जाएगा? एस सी दुबे हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, धर्म की उत्पत्ति में आत्मवाद का सिद्धांत किसने दिया? धर्म की उत्पत्ति में आत्मवाद का सिद्धांत दुखीम ने दिया था। किसने? दुखीम ने। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि अहिंसा परमो धर्म किस धर्म की शिक्षा है? अहिंसा परमो धर्म किस धर्म की शिक्षा है? तो यह बौद्ध धर्म की। किसकी? बौद्ध धर्म की। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, इंडियन सोसाइटी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? इंडियन सोसाइटी नामक पुस्तक के लेखक है एस सी दुबे। क्या हो जाएगा? एस सी दुबे हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा, देख सकते हैं, मादक द्रव्य बयान का मद्यपान का कारण है? तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी, सुख की इच्छा, निराशा, बुरी संगत, इनमें से सभी का। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि हिंदू विवाह अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? तो हिंदू विवाह अधिनियम 1965 में पारित हुआ। कब हुआ? 1965 में। हिंदू विवाह अधिनियम 1965 में पारित हुआ। कास्ट इन इंडिया नामक पुस्तक किसने लिखा? कास्ट इन इंडिया नामक पुस्तक लिखा था सेनार्ट ने। किसने? सेनार्ट ने लिखा था। देख सकते हैं 27 का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। 28 नंबर क्वेश्चन है कि भारत के किस राज्य में एड्स के पहले रोगी की सूचना मिली? एड्स के पहले रोगी की सूचना मिली तमिलनाडु में। कहाँ? तमिलनाडु में मिला था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि किस वर्ष संसद के तीन तलाक कानून पारित हुआ? तीन तलाक कानून पारित हुआ था 2000, देख सकते हैं 19 में। कब? 2019 में। झूम की खेती झूम खेती किस समुदाय के लिए प्रचलित है? झूम की खेती आदिवासी लोग करता है, यानी तीस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तो चलिए हम लोग सब्जेक्टिव को देख लेते हैं। देख सकते हैं सब्जेक्टिव किन्हीं पांच प्रश्नों का उत्तर देना है। तो चलिए देख सकते हैं जाति के चार प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख करना है। प्रमुख दूसरा में है कि प्रमुख के दो कार्य का वर्णन करना है, महिलाओं की स्वास्थ्य समस्या का विश्लेषण करना है, धर्म के चार प्रकारों का विश्लेषण करना है, कमजोर वर्ग कौन कहलाता है, और उसके बाद जाति व्यवस्था देख सकते हैं, जाति व्यवस्था पर प्रवास का प्रभाव का वर्णन करना है, दिगामी विवाह क्या है, और देख सकते हैं सरकार द्वारा संचालित किन्हीं दो रोजगारों योजनाओं का नाम बताना है, वायरस क्या है, जाति तनाव क्या है। देख सकते हैं वायरस क्या है, जाति तनाव क्या है। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं फ्रेंड तो ले सकते हैं। देख सकते हैं आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे ले लीजिए। उसके बाद चलिए दीर्घ उत्तरीय प्रश्न को हम लोग देख लेते हैं। तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में किन्हीं तीन प्रश्नों का देख सकते हैं, तीन प्रश्नों का ही उत्तर देता है, देना है। जाति एक वर्ग है, वर्ग में अंतर स्पष्ट करना है, जाति एवं वर्ग में अंतर स्पष्ट करना है, पंचायत राज्य के कार्य की विवेचना करना है, सामाजिक परिवर्तन के वैश्विक कारणों का प्रभाव की विवेचना करना है, अन्य पिछड़ा वर्ग की समस्या का उल्लेख करना है, बाल श्रमिक समस्याओं पर निबंध लिखना है, एकता अनेकता से क्या समझते हैं। देख सकते हैं इस तरह से यहाँ पे क्वेश्चन देख सकते हैं फ्रेंड आया है। तो चलिए देख सकते हैं इसी तरह से क्वेश्चन आया है। तो चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए फ्रेंड। तो चलिए आज के लिए इतना ही फ्रेंड, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।